नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16ओर17 तुला राशिफल के बारे में।
कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से उनको फायदा होगा और किन चीज़ों से उनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सकें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं कि आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। भवन निर्माण संबंधी रुके हुए मामले पुनः गति पकड़ेंगे। महत्वपूर्ण लोगों के साथ समय व्यतीत करने से आपके व्यक्तित्व में भी सकारात्मक बदलाव आएगा। किसी जरूरतमंद मित्र की सहायता करने से खुशी प्राप्त होगी। अचानक किसी नज़दीकी मित्र या रिश्तेदार से मुलाकात रोजमर्रा तनाव भरे माहौल से राहत देगी और एक ऊर्जा महसूस करेंगे। जिस शुभ समाचार को प्राप्त करने के लिए आप प्रयासरत थे, आज वह समाचार आपको प्राप्त हो जाएंगे। किसी महत्वपूर्ण लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अपनी ऊर्जा लगा देंगे और सफल भी रहेंगे। विद्यार्थियों को किसी इंटरव्यू या सम्मेलन में महत्वपूर्ण उपलब्धि की प्राप्ति होगी। कुल मिलाकर समय अनुकूल है, इसका बेहतरीन सदुपयोग करें। अपने राजनीतिक संबंधों की ओर अधिक मजबूत करें, क्योंकि महत्वपूर्ण उपलब्धि आपका इंतजार कर रही है। इस समय गृह गोचर पूर्णतः आपके पक्ष में है। किसी नज़दीकी संबंधी के साथ महत्वपूर्ण मुद्दे पर भी विचार विमर्श हो सकता है। पिछले कुछ समय से जो दीर्घकालीन योजना बन रही थी और उन लक्ष्यों को हासिल करने के लिए उत्तम समय है। आध्यात्मिक तथा सामाजिक गतिविधियों में व्यस्तता का आलम रहेगा। घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा देखभाल भी समय व्यतीत होगा। आज का गृह गोचर भाग आपके पक्ष में पूरी तरह से काम कर रहे हैं। अपने किसी प्रकार की समस्या का समाधान निकालने के लिए समय उत्तम है, इसलिए प्रयासरत रहें। युवा वर्ग को कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल होने से राहत महसूस करेंगे। चलिए दोस्तों, इसी के साथ बात कर लेते हैं नेगेटिव की। क्रोध व गुस्से को अपने ऊपर हावी न होने दें, अन्यथा बना बनाया काम बिगड़ सकता है। कुछ नकारात्मक प्रवृत्ति के लोग आपके लिए परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं, हालांकि आप उनके मासूमों को कामयाब होने नहीं देंगे। इन दिनों खर्चों की अधिकता रहेगी, जिसकी वजह से कुछ महत्वपूर्ण काम रुक सकते हैं। पड़ोसियों के साथ किसी प्रकार का झगड़ा या कहासुनी होने की आशंका है। बेहतर रहेगा कि फालतू की गतिविधियों में अपना समय व्यर्थ न करें तथा अपने कार्यों पर ही ध्यान केंद्रित रखें। परंतु इस बात का भी ध्यान रखें कि राजनीतिक कार्य में आपकी छवि खराब न हो, इसके लिए नकारात्मक प्रवृत्ति लोग से थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें। संतान की प्रतिष्ठित कॉलेज में प्रवेश न होने से चिंता रहेगी। कुछ लोग आपके खिलाफ या साजिश रच सकते हैं, इसलिए अनजान व्यक्तियों से वीडियो को नज़रअंदाज न करें। आर्थिक रूप से भी कुछ उलझन एवं समस्याएं उभर सकती है, परंतु आपकी भावना व उदारता का गलत फायदा भी उठा सकता है।
कोई महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से टेंशन भी रहेगी। दोस्तों, बात करते हैं व्यवसाय की। व्यवसाय और नौकरी से संबंधित किसी भी कार्य प्रति महत्वपूर्ण निर्णय स्वयं ही द्वारा करें, क्योंकि काम क्वालिटी की कमी आने से खामियाजा आपको ही भुगतना पड़ेगा। बॉस व अधिकारियों नाराजगी भी सहस करनी पड़ सकती है। व्यापार में नवीकरण तथा बदलाव संबंधी कुछ ठोस निर्णय लेंगे, काफ़ी हद तक कामयाब भी रहेंगे। कोर्ट के संबंधों पर मामला चल रहा है तो आज उसकी कार्रवाई को स्थगित ही रखें। आज व्यवसाय में एक के बाद एक परेशानियाँ महसूस होगी। अब अपना धैर्य व आत्मबल बनाकर रखें, समस्याओं को समाधान अवश्य प्राप्त होगा। किसी भी प्रकार के लेन देन को आज स्थगित ठीक कर दें। व्यवसाय में विचार संबंधी योजना बनाई है, उस पर पूर्ण विचार करने की आवश्यकता है। कोई बड़ा ऑर्डर या डील कैंसिल हो सकता है। किसी भी व्यक्ति पर अधिक विश्वास न करें। ऑफिस का माहौल शांतिपूर्ण बना रहेगा। अपने व्यवसाय की कार्यप्रणाली में जो परिवर्तन किया है, उसके अब उचित परिणाम हासिल होने वाले हैं। अपने क्रोध व जल्दबाजी पर काबू रखें, अन्यथा बना बनाया काम अंतिम क्षणों में अटक सकता है। भूमि तथा वाहन संबंधी व्यवसायिक गतिविधियों में सुधार आएगा। नौकरी और कार्य क्षेत्र में टारगेट पूरा करने के दबाव रहेगा। उच्च अधिकारियों के साथ संबंधों में कुछ कड़वाहट भी आ सकती है। वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। पारिवारिक वातावरण सामान्य रहेगा। पारिवारिक वातावरण सुखनामा बने रहेगा। बच्चों से संबंधित कोई शुभ समाचार मिलने से प्रसन्नता भी रहेगी। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल में जाने का प्रोग्राम बनेगा। आध्यात्मिक गतिविधियों में रुचि लेने की सुकून और शांति प्राप्त होगी। पति पत्नी के बीच चल रही मतभेदों का निराकरण होगा। घर की व्यवस्था सुचारू रूप से चलती जाएगी। पति पत्नी के रिश्ते मधुर रहेंगे, परंतु घर में स्त्रियों के बीच कुछ टकराव होने की आशंका है। जीवन साथी के साथ घूमने फिरने तथा रोमांटिक गतिविधियों में समय व्यतीत होगा। परिवार में किसी व्यक्ति को सगाई या विवाह से संबंधित योजना भी बनेंगी। दोस्तों, बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। पेट से संबंधित समस्या या कमर दर्द जैसी तकलीफ रह सकती है, लापरवाही बिल्कुल न बरतें। इस समय कहीं सूजन अथवा यूरिन संबंधी इन्फेक्शन होने की आशंका है, लापरवाही बिल्कुल न बरतें और तुरंत इलाज लें। एसिडिटी और गैस की समस्या रहेगी, ज़्यादा गरिष्ठ और तला भला भोजन खाने से परहेज करें। ज़्यादा तनाव की वजह से सिर दर्द व एसिडिटी जैसा समस्या उत्पन्न हो सकती है। कुछ समय मेडिटेशन में भी व्यतीत करें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु अपनी दिनचर्या व खान पान को उचित रखना अति आवश्यक है। गर्मी की वजह से पाचन शक्ति की बिगड़ने जैसी परेशानी रहेगी। तरल पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें।
दोस्तों आपके उपाय के बारे में बता देते हैं। पांच बार हनुमान जी को चोला चढ़ाएं तो तुरंत ही संकट से मुक्ति मिल जाएगी। इससे अलावा प्रति मंगलवार को या शनिवार को बर के पत्ते पर आटे का दिया जलाकर उसे हनुमान जी के मंदिर में रखाएं। ऐसा करने से आपकी हर कष्ट दूर हो जाएंगे। दोस्तों, हर शनिवार के दिन एक कांसे का कटोरी रखें, उसमें तेल और सिक्का डालकर उसमें अपनी परछाई को देखें और शनि मंदिर में शनिवार के दिन कटोरी सहित तेल रखकर आ जाएं। इससे भी शनिदेव आपकी कृपा शुरू हो जाएंगे।
दोस्तों, प्रतिदिन चींटियों को खाना देने से कर्ज और संकट से मुक्ति मिलती है। यह उपाय जरूर करें दोस्तों, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग केसरिया है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। धन्यवाद।